हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। आज हम लोग math pedagogy के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे, जो आने वाले सीटेट लेवल वन और लेवल टू दोनों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और आप लोग कमेंट करके बताना इसमें कितने क्वेश्चन आपको आ रहे थे। चलिए देखते हैं, पहला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है। पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, नियम से उदाहरण की ओर किस शिक्षण विधि से संबंधित है? तो नियम से उदाहरण की ओर कौन सी शिक्षण विधि में सिखाया जाता है? पहले नियम बताए जाते हैं, उसके बाद फिर उदाहरण बताए जाते हैं। तो कौन सी विधि है हमें बताना है। आगमन विधि, संश्लेषण विधि, विश्लेषण विधि और निगमन विधि। तो सबसे पहले जिसमें से नियम बताए जाते हैं तो वह होती है निगमन विधि। कौन सी विधि? निगमन विधि। और आगमन विधि में क्या होता है? सबसे पहले उदाहरण बताए जाते हैं, उदाहरण सबसे पहले बताए जाते हैं, उसके बाद फिर नियम बताए जाते हैं। उदाहरण के बाद नियम बताए जाते हैं। उसके बाद बात की जाए विश्लेषण विधि में, तो विश्लेषण विधि एक प्रकार से ये होती है जैसे कि कोई चीज़ कर रहा है तो पूरे इसके बारे में कोई जानकारी एकत्र करना, पूरा उसका विश्लेषण करना, पूरी खोजबीन करना उसके बारे में। विश्लेषण में यह होता है। उसके बाद इसको विश्लेषण में छोटे-छोटे टुकड़े करके पढ़ाया जाता है। और संश्लेषण में क्या होता है? संश्लेषण में क्या होता है, जैसे कि कोई चीज़ डिवाइड है तो उसको जोड़कर पढ़ाया जाता है। तो ये होता है संश्लेषण विधि, आगमन विधि और निगमन विधि। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, एक रचनात्मक कक्षा में शिक्षकों को निम्न में से क्या नहीं करना चाहिए? विद्यार्थियों को प्रश्नों के हल ढूंढने के लिए अपनी नीतियाँ विकसित करने देना, विद्यार्थियों को सूत्र सूत्र रटने के लिए कहना। तो यही ऑप्शन गलत हो जाएगा कि विद्यार्थियों को सूत्र याद करवाने पर बल नहीं देना चाहिए। ऐसी परिस्थितियाँ बनाना जिनमें विद्यार्थी हल खोजने में प्रवृत्त हों, विद्यार्थियों को गणितीय साधनों के अपने अर्थ बनाने देना। तो एक रचनात्मक कक्षा में ये भी करने देना चाहिए, ये भी और ये भी, जबकि सूत्र नहीं याद करवाना चाहिए। तो यही बी वाला ऑप्शन हमारा गलत दिया गया है यहाँ पे। उसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे है, निम्नलिखित में से कौन सी विधि विद्यार्थियों में गणित संबंधी कमजोरी जानने की अच्छी विधि नहीं है? विद्यार्थियों को कक्षा के अंदर एवं बाहर प्रश्न न करना, मौखिक विधि, विद्यार्थियों की उत्तर पुस्तिकाओं का विश्लेषण करना, विद्यार्थियों में तुलना करना। तो यहाँ पे क्या सबसे गलत ऑप्शन दिया गया कि विद्यार्थियों के बीच में तुलना नहीं करना चाहिए, तो यही ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। उसके बाद चौथा क्वेश्चन है, कक्षा पाँच में गणित के पीरियड में यह वाद विवाद रखा गया, शून्य सबसे अधिक प्रभावशाली संख्या है, यह क्रियाकलाप बच्चे को प्रोत्साहित करता है। जब गणित का वाद विवाद हो रहा था तो उसमें से यह बताया गया कि जो शून्य होता है सबसे प्रभावशाली संख्या है, तो किस प्रकार के क्रियाकलाप को बच्चों में प्रोत्साहित करेगा? विश्लेषण और संप्रेषण में वे संख्या लिखने में जिनमें शून्य हो, वे समस्याएँ हल करने में जिन संख्याओं के अंत में शून्य हो या फिर मित्रों को सहयोग देने में। तो इसका आंसर हो जाएगा विश्लेषण और संप्रेषण में। जैसे कि शून्य अधिक प्रभावशाली तो क्यों सबसे ज़्यादा सब जो शून्य है क्यों सबसे ज़्यादा प्रभावशाली? तो बच्चे क्या करेंगे, उस चीज़ का विश्लेषण करेंगे, खोजबीन करेंगे और संप्रेषण में एक दूसरे से उसके विषय में बात करेंगे तो संप्रेषण भी मजबूत होगा और विश्लेषण भी। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, पाइथागोरस प्रमेय को सिखाने के लिए एक शिक्षक ने एक सीट वितरित की है जिस पर समकोण वाले चार त्रिभुजों को खींचा गया था और बच्चे को त्रिभुज की भुजाओं के बीच संबंध खोजने के लिए कहा जाता है। उपयुक्त परिस्थिति में शिक्षक ने प्रयोग किया आगमन विधि, निगमन विधि, व्याख्यान विधि या फिर प्रयोगशाला विधि। अब इसमें क्या होता है, पाइथागोरस प्रमेय को सिखाने के लिए एक शिक्षक ने एक सीट वितरित की जिस पर समकोण वाले चार त्रिभुजों को खींचा गया था। बच्चे को त्रिभुज की भुजाओं के बीच संबंध बनाने के लिए कहा जाता है। पहले क्या किया जाता है, भुजाएँ खींची जाती हैं, उसके बीच में संबंध, उसके बाद में संबंध बनाने के लिए कहा जाता है। तो यहाँ पे पहले क्या होता है, पहले बच्चे को एग्जाम्पल दे दिए गए, उदाहरण दे दिए गए, उसके बाद फिर नियम बताने के लिए कहा जा रहा है। तो यहाँ पे हो जाएगा आगमन विधि। कौन सी विधि हो जाएगी? आगमन विधि हो जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी विधि रटने की प्रवृत्ति को प्रोत्साहित करती है? तो रटने की प्रवृत्ति को जो प्रोत्साहित करती है वह विधि होती है निगमन विधि। कौन सी विधि? निगमन विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षक कक्षा पाँच में विद्यार्थियों को गणित के किसी नवीन अवधारणा का प्रथम बार परिचय कराने जा रहा है, उसे निम्न में से किस विधि का प्रयोग करना सर्वाधिक उचित रहेगा? निगमन विधि का, आगमन विधि का, विश्लेषण विधि का या फिर संश्लेषण विधि का? तो किसी नवीन धारणा का प्रथम बार परिचय करवा रहा कोई शिक्षक, तो उसके लिए सबसे पहला होता है कि उसके बारे में एग्जाम्पल पेश करे जिससे बच्चे को उसमें से रुचि रुचि उत्पन्न हो। तो इसके लिए आंसर हो जाएगा आगमन विधि। कौन सी विधि? आगमन विधि। अगला प्रश्न यहाँ पे है, कर लेने के पश्चात ही किया जाता है। क्या कर लेने के बाद? विश्लेषण कर लेने के बाद बाद जो है संश्लेषण किया जाता है, या फिर संश्लेषण के बाद विश्लेषण होता है, या फिर आगमन के बाद निगमन होता है, या फिर निगमन के बाद आगमन होता है। तो इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा कि सबसे पहले किसी चीज़ का विश्लेषण किया जाता है, फिर उसके बाद संश्लेषण किया जाता है। तो ए वाला ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, निम्नलिखित में से कक्षा में हो रहा कौन सा कार्य एक गतिविधि है? शिक्षक समझाते हैं कि प्रश्न कैसे हल करें, बच्चों द्वारा कविता के रूप में गिनती का वाचन, बच्चों द्वारा श्यामपट्ट से नकल करना, बच्चों का अन्वेषण में लगाना, बच्चों को जो है अन्वेषण में लगाना। तो यहाँ पे पूछा गया कक्षा में हो रहा कौन सा कार्य एक गतिविधि है, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों को अन्वेषण में लगाना, मतलब बच्चों को खोजबीन करने में लगाना। तो ये क्या है, एक प्रकार की गतिविधि हो जाएगी। तो डी वाला ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ही सही दिया गया है।
अगला प्रश्न यहाँ पे है, प्रयोजना विधि का एक सोपान नहीं है। प्रयोजना की रूपरेखा बनाना, प्रयोजना का मूल्यांकन कम करना, प्रयोजना का प्रदर्शन करना या फिर प्रयोजना का लेखा जोखा रखना। तो प्रयोजना विधि का एक सोपान नहीं है, प्रयोजना का प्रदर्शन नहीं करना चाहिए। प्रयोजना की रूपरेखा भी बनाना चाहिए, प्रयोजना का मूल्यांकन भी करना चाहिए, कम करना चाहिए, ज़्यादा करना चाहिए और प्रयोजना का लेखा जोखा रखना चाहिए। प्रयोजना का प्रयोजना का जो है मूल्यांकन भी कम करना चाहिए और प्रयोजना की रूपरेखा बनाना चाहिए, प्रयोजना का लेखा जोखा रखना चाहिए। तो ये प्रयोजना विधि के सोपान होते हैं, जबकि प्रयोजना का जो प्रदर्शन नहीं करना चाहिए। अगला प्रश्न यहाँ पे है, छोटी कक्षाओं में गणित की नीरसता दूर करने के लिए उपयुक्त शिक्षण विधि कौन सी है? आगमन विधि, खेल मनोरंजन विधि, प्रदर्शन विधि या फिर विश्लेषण विधि। तो छोटी कक्षा में गणित की नीरसता को दूर करने के लिए खेल मनोरंजन विधि का यूज किया जाना चाहिए। खेल के माध्यम से बच्चे क्या होते हैं, चीज़ों को सीखते हैं इसमें से। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही दिया गया है। अगला प्रश्न यहाँ पे है, गणित शिक्षक निम्न में से किस गतिविधि द्वारा विद्यार्थियों की गणना करने की शक्ति का विकास कर सकता है? अभ्यास द्वारा, केवल एल्गोरिथम का प्रयोग करके, कक्षा में क्रियाशील गतिविधियां करवाकर, तो गृह कार्य प्रदत्त कर कर। तो विद्यार्थियों की गणना करने की शक्ति का विकास करना है तो उसमें क्या करना चाहिए एक शिक्षक को कक्षा में क्रियाशील गतिविधियां करवाकर। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, सूत्र प्रणाली का दोष है, रटने पर आधारित है, बाल केंद्रित नहीं है, समझ को कम महत्व दिया जाता है या फिर उपरोक्त सभी। तो सूत्र प्रणाली के सभी दोष हैं, रटने पर आधारित है, बाल केंद्रित नहीं है, समझ को कम महत्व दिया जाता है इसमें से, तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न यहाँ पे है, बालकों को कम से कम बताना चाहिए, उन्हें अधिक से अधिक खोज निकालने के लिए प्रेरित करना चाहिए। यह सिद्धांत जिस विधि में लागू होता है वह विधि कौन सी है? निगमन विधि, संश्लेषण विधि, व्याख्यान विधि या फिर ह्यूरिस्टिक विधि। तो इसका आंसर हो जाएगा ह्यूरिस्टिक विधि। इसको खोज विधि खोज विधि भी कहा जाता है। इसमें से ज़्यादा से ज़्यादा क्या किया जाता है कि बच्चों को खोज करके सीखने पर बल दिया जाता है। बच्चे क्या करते हैं, खुद से चीज़ों को खोजते हैं और सीखते हैं इसमें से। ज्ञात से अज्ञात की ओर सिद्धांत लागू होता है। तो ज्ञात से अज्ञात की ओर सिद्धांत लागू होता है आगमन विधि पर। इसमें से उदाहरण पहले बताए जाते हैं, उदाहरण, फिर उसके बाद नियम बताए जाते हैं। ज्ञात से अज्ञात की ओर होता है या ज्ञात से अज्ञात की ओर, उसके बाद मूर्त से अमूर्त की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर, उसके बाद आगमन विधि में विशिष्ट से सामान्य की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर, उसके बाद बात की जाए आगमन विधि में तो सरल से कठिन की ओर, सरल से कठिन की ओर, तो इस प्रकार से चीज़ें आगमन विधि में समझाई जाती हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे है, गणित शिक्षण की प्रयोगशाला विधि में बालक नियम तथ्यों सिद्धांतों की स्वयं जांच करता है, छात्र व्यवहारिक व जीवनोपयोगी ज्ञान प्राप्त नहीं करता है, बालक में सहानुभूति व सहयोग की भावना विकसित नहीं होती या फिर उपयुक्त सभी। तो गणित शिक्षण की जो प्रयोगशाला विधि उसमें से जो बच्चा होता है, जो बालक है, नियम तथ्य सिद्धांतों की स्वयं जांच करता है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही दिया गया है। उसके बाद क्वेश्चन है, प्रमाण से प्रत्यक्ष की ओर किस शिक्षण विधि का शिक्षण सूत्र है? प्रमाण से प्रत्यक्ष की ओर सिखाया जाता है निगमन विधि में। किसमें से? निगमन विधि में। अगला प्रश्न यहाँ पे है, निम्न में से आगमन विधि का शिक्षण सूत्र है। विशिष्ट से सामान्य की ओर, स्थूल से सूक्ष्म की ओर, संश्लेषण से विश्लेषण की ओर, या फिर विकल्प ए और बी दोनों। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन भी सही है और बी वाला भी सही है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे, ज्यामिति की समस्याओं को हल करने के लिए उपयोग में ली जाने वाली सबसे उपयुक्त शिक्षण विधि कौन सी है? तो ज्यामिति के प्रयोग में जो सबसे ज़्यादा शिक्षण विधि यूज की जाती है वह होती है विश्लेषण शिक्षण विधि, विश्लेषण शिक्षण विधि। अगला प्रश्न यहाँ पे है, लास्ट क्वेश्चन है, प्रयोगशाला विधि के संबंध में कथन सत्य नहीं है। ज्ञानेंद्रियों द्वारा ज्ञान अर्जित किया जाता है जो स्थायी होता है, कौशलात्मक उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायक है, अन्वेषणात्मक तथा विश्लेषणात्मक क्षमता का विकास करती है, अज्ञात से ज्ञात तथा अमूर्त से मूर्त का अनुसरण कराती है। तो डी ऑप्शन यहाँ पे गलत दिया गया है प्रयोगशाला विधि के संबंध में, जबकि ए, बी और सी तीनों ऑप्शन ही सही दिए गए हैं। तो हमारे जो ट्वेंटी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो कंप्लीट हो गए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना इसमें कितने क्वेश्चन आपको आ रहे थे। और संपूर्ण सीडीपी और संपूर्ण सीटेट की तैयारी के लिए आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।